आज साल की सबसे बड़ी अमावस्या है, जिसे सर्वपितृ अमावस्या कहा जाता है। पितरों की विदाई का दिन है और साथ ही सूर्य ग्रहण का होना और उसमें शनि अमावस्या भी से कहा जाएगा, शनिवार पड़ रहा है। आप सभी के मुझे प्रश्न प्राप्त हो रहे हैं कि दीदी गुरुजी द्वारा बताए गए स्थान पर हम नहीं पहुँच पाते हैं तो हमें दीपक कहाँ पर घर पर लगाना चाहिए, साथ ही किस दिशा, किस हाथ की ओर हमें लगाना है, कौन सा मंत्र बोलना है, तेल का लगाना है या घी का लगाना है, संपूर्ण विधान। गलती आप हर साल करते हैं जिस कारण से आपको पूजा का और आपके दीप प्रज्वलन का पूरा फल प्राप्त नहीं हो पाता है। तो इस वीडियो में आपको संपूर्ण नियम जानकारी प्राप्त होगी, तो वीडियो में बने रहिए, ध्यान से सुनिए। सबसे पहले आप सभी जानते होंगे आज पितरों की विदाई है। गुरुजी कहते हैं शाम के समय 16 दिन तक पितृ धरती पर हमारे बीच वास कर कर आज अपने लोक की ओर शाम के समय गमन करते हैं और अर्थात जाते हैं, प्रस्थान करते हैं। धरती पर जो जल के रास्ते हैं उनके स्थानों से आप सभी जानते होंगे, गुरुजी कहते हैं हमारे पितृ आज प्रस्थान करते हैं और हमें कम से कम प्रयत्न करना चाहिए आज जलाशय पर एक अर्थात बहते हुए जल में एक दीपक अपने पितरों को प्रकाश प्राप्त हो इसके लिए प्रज्वलित करना चाहिए। परंतु कई भक्तजन क्या करते हैं, देर रात्रि तक दीपक जलाते हैं। ऐसा ना करते हुए प्रदोष काल, गोधूली बेला जिसे कहा जाता है, साँझ के समय प्रयत्न करें आप सभी उसी समय दीप प्रज्वलित करें। हाथ पैर कुल्ला इत्यादि करने के बाद, धोने के बाद साफ स्वच्छ करते मुँह से और अपने पितरों का स्मरण करते हुए, सर्व पितृ देवताओं का ध्यान करते हुए, भूल चूक के लिए क्षमा प्रार्थी होते हुए आप सभी प्रार्थना करें कि हे सर्व पितृ देवता, अपना जो है आप 16 दिन हमारे बीच में रहे, हमारे द्वारा अन्नदान, जलदान, भूदान आपने प्राप्त किया, अर्थात जो भी आपने दान किया है वह प्राप्त किया, तृप्त होकर आप अपने लोक की गमन करें और भूल चूक के लिए क्षमा प्रार्थी हो, यह प्रार्थना करते हुए आप अपने पितरों का स्मरण करें। उसके पश्चात आप सभी दीप प्रज्वलित करें। अब इसमें आप सभी यह जरूर से जान लीजिए कि पितरों की दिशा कौन सी होती है। पितरों की दिशा दक्षिण दिशा की होती है, यह प्रश्न आपका प्राप्त हो रहा है। साथ ही पितरों के नाम का दीपक गोल बत्ती का लगेगा या लंबी बत्ती, तो आप सभी को बता दूं दीपक लंबी बत्ती का ही पितरों के नाम का लगता है, क्योंकि पितृ वंश वृद्धि करते हैं, धन संपदा में भी हम सभी के वृद्धि करते हैं, बढ़ोतरी करते हैं। तो प्रयत्न करना है आप सभी को लंबी बत्ती का ही दीपक लगाएं। अब दीपकों की संख्या कितनी रखें यह भी बहुत महत्वपूर्ण है। देखिए गुरुजी तो कहते हैं साधारण सरल तरीके से, कोई इसमें संख्या निर्धारित नहीं है, परंतु 16 दिन का अगर आप संपूर्ण फल प्राप्त करना चाहते हैं तो प्रयत्न करें 16 दीपक लगाएं। नहीं लगा पाते कोई दिक्कत की बात नहीं है, जितनी आपसे लग पाए ना उतनी लगा दीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है, परंतु एक दीपक तो आपको लगाना ही है। कहाँ पर लगाना है आपको? अपने घर के, आप अब बहता हुआ पानी बहे, हर कोई व्यक्ति नदी में, शहरों में रहने लगे हैं, हम नदी में नहीं जा सकते, तो आपको नदी का भाव करते हुए अपने घर की रसोई में जहाँ पर भी आपने आरओ लगा रखा है या पानी का मटका है या जो भी आपके रसोई घर में पानी का स्थान है, वहाँ पर दक्षिण दिशा की ओर आपको यह दीपक लगाना है। अब पितरों के नाम का दीपक कितनी की संख्या में लगेगा, यह भी आपके प्रश्न मुझे प्राप्त हो रहे हैं। पितरों की संख्या जो है आप निर्धारित ना, अनगिनत अन हाँ, जो है अनतोल अनमोल करेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। जैसा कि मैंने बताया सोलह की संख्या में शुभ माना जाएगा क्योंकि सोलह दिनों के दीपदान का आपको फल प्राप्त होगा। ऐसा न कर पाने की स्थिति में आप जो है ऐसा भी कर सकते हैं कि सोलह तार की एक बत्ती बनाकर एक दीपक अपने पितरों के निवृत्त सोलह दिन के दीपदान के स्वरूप में भी आप जो है प्रज्वलित कर सकते हैं, ठीक है। अब बारी आती है कि आप जो है कितने घी का दीपक लगाएं या तिल्ली के तेल का। देखिए सरसों के तेल का दीपक तो कभी भी पितरों के नाम का लगाया ही नहीं जाता, तो इस बात को आप नोट करते हुए चलिएगा, गलती कभी ना करें इस बात की। हमेशा पितरों के नाम का या तो तिल्ली का तेल का प्रयोग होता है या घी का होता है, ठीक है। इन चीज़ों को नोट करते हुए चलिएगा। अब आप सभी को कहाँ कहाँ लगाना है, आपको लगाना है सबसे पहले पीपल वृक्ष की जड़ में। पीपल वृक्ष में आज एक सरसों के तेल का दीपक लगेगा क्योंकि शनिवार का दिन है, उसमें भी आपको काले तिल मिलाने हैं। दूसरा दीपक आप सभी को जो हमारे पितर हैं उनका दक्षिण दिशा की ओर मुख करते हुए जरूर से दीपक लगाना है। यह बात हो गई पहले दीपक की। माता तुलसी के आगे भी आपको दीपक लगाना है क्योंकि मृत कार्य में, सभी पैतृक कार्य में तुलसी सबसे प्रमुख होती है कहा जाता है। अम, जो अमावस्या हो या जो है ग्रहण हो, तुलसी, कुशा, जौ, कुछ ऐसी चीज़ें कही गई हैं जो कभी भी अपवित्र नहीं होते, इन पर कोई सूतक नहीं लगता है। तो आपको तुलसी माँ के आगे दूसरा दीपक लगाना है। इसके साथ साथ आप सभी को शिव मंदिर में जाकर दीपक लगाना है, चाहे तो पितरों के नाम का लगाएं, चाहे तो महादेव के नाम का लगाएं, चाहे तो दोनों लगाएं, इच्छा आपकी है। शिव मंदिर की चौखट में लगाएं। साथ ही आप सभी प्रयत्न करें आप सभी बेलपत्र वृक्ष के नीचे भी जा सके। साथ ही आप सभी को प्रयत्न करना है आप सभी आंवला वृक्ष, समी वृक्ष, केला वृक्ष जो सबसे शुद्ध वृक्ष बताए गए हैं, जिनमें साक्षात देवताओं का अंश बसता है, उन वृक्षों के नीचे जाकर या गौशाला में भी आप सभी गौ माता के समक्ष दीपदान कर सकते हैं। सूर्य ग्रहण है तो सूर्य देवता के निवृत्त भी कर सकते हैं, इच्छा आपकी है। नहीं कर सकते, कहीं नहीं जा सकते, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आप सभी क्या करें कि प्रभु स्मरण करते हुए, ध्यान करते हुए घर के मुख्य द्वार पर उन स्थानों का भाव करते हुए या शिव मंदिर में जाकर, आपने देखा होगा पंडित जी घर पर आते हैं तो आपके पास कोई वस्तु नहीं होती तो क्या होता है कि पंडित जी कहते हैं कि आपने देखा भी होगा गुरु जी कहते हैं जब समी पत्र ना मिल पा रहा हो तो उसके स्थान पर आप चावल रख सकते हैं। तो ठीक यही भावना मन में करते हुए आप सभी यह कहें कि मैं बहते हुए पानी के स्थान का दीपक लगा रहा हूँ, बेलपत्र वृक्ष के नीचे दीपक लगा रही हूँ, महादेव के मंदिर में दीपक लगा रही हूँ। इस तरह से भाव प्रकट करते हुए भाव की पूजा आप कर रहे हैं। घर के मुख्य द्वार पर आप सभी दीपक लगा दीजिए। संभव हो तो उन दीपकों के नीचे चावल का फूल या फूल का आसन देते हैं ना, चावल या फूल का, तो अति श्रेष्ठ कहा जाता है। अब यह गलती ना करें कि दीपदान कर रहे हैं तो दीपक से दीपक प्रज्वलित करें, ऐसा आप भूल से भी ना करें। प्रयत्न करें आटे के दीपक बना सके। आटे के दीपक ठंडे हो जाएंगे तो उन्हें चिड़िया कबूतर ग्रहण कर लेगी तो अत्यधिक शुभ माने जाएंगे।
इसके साथ ही आप सभी को प्रयत्न करना है कि आप सभी आवश्यक रूप से साफ सुथरे नए कोरे दीपक ले सके तो अत्यधिक सुबह नहीं ले सकते हैं। जो माटी के दीपक हैं वह साफ स्वच्छ होने चाहिए। ऐसा नहीं कि उनमें पहले से पड़ी हुई बाती, घी, तेल इत्यादि हो और वही आप प्रयोग में ले लें। यह गलती आपको नहीं करनी है, इस बात का भी आप सभी ध्यान रखें, ठीक है। इसके साथ ही आप सभी को आज दीपक लगाने के बाद आप सभी को पूरे दिन भर में या रात्रि तक एक समय का भोजन पंडित ब्राह्मण जी के घर पर जरूर से दान के रूप में भिजवाना है। इस बात का भी आप सभी को ध्यान रखना है। रोग दोष कर्ज माफ हो, यह भी आपको प्रार्थना करनी है। काली तिल का जितना संभव हो आपको प्रयोग करना है, शिवलिंग पर समर्पित करना है। आज जो है अमावस्या तिथि और जो सूतक काल है भारत में तो बिल्कुल भी सूतक नहीं है, भारत के अलावा अन्य देशों में है, तो वहाँ पर उनके निवृत्त ग्रहों की दशा विपरीत होगी। इससे जो है ग्रहों के राजा सूर्य देवता हैं, आप सभी जानते होंगे। राजा प्रभावित होते हैं तो सभी को कुंडली में दोष लगता है। तो आप सभी को प्रयत्न करना है कि आप सभी ग्रहों की दशा मजबूत करने के लिए सूर्य ग्रह से संबंधित चीज़ें जरूर से प्रातःकाल उठकर दान करें। आप सभी जानते होंगे रात्रि में ग्रहण लग रहा है तो सुबह उठकर आप सभी कम से कम लाल फूल शिवलिंग पर चढ़ाएं, लाल फूल का महादेव का श्रृंगार करें। यह चीज़ें जो है सूर्य ग्रह से जानी जाती है। गेहूं का दान करें, नमक का दान करें, लाल कपड़े का दान करें और साथ ही तांबे इत्यादि का दान कर सकते हैं, मसूर की दाल दान कर सकते हैं। यह सभी चीज़ें सूर्य ग्रह से संबंध रखती हैं। आप कुछ भी नहीं कर सकते तो कम से कम एक समय का भोजन सूर्य ग्रहण समाप्त हो जाने के बाद आप सभी दान के लिए ज़रूर से निकालें, निश्चित ही भाग्य खुलेगा। और भी कोई सवाल रह गए हों तो पूछ लीजिएगा, ज़रूर सभी सवालों का जवाब आपको प्राप्त होगा।